Hello friends, welcome back. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बात करने वाले हैं JKPSC को लेके। तो JKPSC एस्पिरेंट्स के लिए जो संडे को इनका एग्ज़ाम है उसके लिए तो सबसे पहले ऑल the best सभी एस्पिरेंट्स को। आपको अपने एग्जामिनेशन सेंटर में आधा घंटा पहले रिपोर्ट करना है और उधर लिखा गया है कि फ्रिस्किंग आपकी अच्छे से की जाएगी, इससे आपको टाइम का पहुंचना है और आपका जो भी वेन्यू है एग्जामिनेशन का आपको आपके एडमिट कार्ड पे दिया गया है उसी के हिसाब से आपने अपने टाइम को जो अप्रोच है वो करना है और अपने एग्ज़ाम में आपने रिलैक्स होके एग्ज़ाम देना है। कोई इसमें वरी होके कोई आपने टेंशन नहीं लेनी, आराम से बैठ के चिल होके अपना पेपर जो कंप्लीट करना है और जितना भी पॉसिबल हो जो भी आपने मेहनत करी हुई है उसका रंग ज़रूर लाएगा, जो भी आपने प्रीवियसली थ्री थ्री या फोर मंथ में आपकी कड़ी मेहनत जो करी हुई है, तो आपने अच्छे से अपने एग्जाम को लगाना है। और जहां पे बात करें कुछ गुड न्यूज़ है, न्यू वैकेंसी और एग्जाम कैलेंडर का कुछ मैं JKPSC की अपकमिंग वैकेंसी भी आपकी आ चुकी है। इसी एग्जाम के होते होते आपको एक और गुड न्यूज़ है न्यू वैकेंसी को लेके, वो क्या रहने वाली है और इंस्ट्रक्शन आपको बता दी गई कि साढ़े नौ बजे आपने अपने सेंटरों में पहुंच जाना है, जो भी आपके एग्जामिनेशन सेंटर बनाए गए हैं बाय the JKPSC द्वारा। बाकी इंस्ट्रक्शन जहाँ पे आपने ओ एम आर बेस्ड, वो तो पता है आपको O M R based paper होना है, बाकी अपना sanitiser bottle, I D card वो लेके सेम टू सेम जाना है, ये आपकी कुछ इंस्ट्रक्शन है बेसिक्स। लेकिन जहाँ पे बात करें न्यू वैकेंसी आपकी किसकी है JKPSC में और एग्जाम कैलेंडर को लेके क्या कुछ अपडेट है, तो let's start this important video part. चलिए अब आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में। सबसे पहले ऑल the best भी बोल देता हूँ सभी एस्पिरेंट्स को और इस वीडियो को जल्दी से हम खत्म करते हैं और आगे बढ़ते हैं। जे आ जाएगी आपकी न्यू वैकेंसी को लेके जो भी इंपॉर्टेंट ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, इसके लिए आप 31 अक्टूबर तक अपने ऑनलाइन फॉर्म को फिल कर सकते हो और इसके लिए आप एडिट कर सकते हो तीन नवंबर तक। <coughs> सॉरी तीन नवंबर तक आप फॉर्म को फिल कर सकते हो और टेंटेटिवली डेट ऑफ एग्जामिनेशन आपकी फर्स्ट वीक ऑफ दिसंबर में है। किसकी पोस्ट रहने वाली है? असिस्टेंट कंट्रोलर ड्रग्स लेवल आठ की वैकेंसी, सैंतालीस छः सौ से लेके एक लाख इक्यावन हज़ार सौ तक आपकी सैलरी। नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें, दो पोस्टें रहने वाली हैं, ओपन मेरिट की एक, एससी की एक वैकेंसी JKPSC की। और असिस्टेंट कंट्रोलर ड्रग्स के लिए आपके पास पोस्ट ग्रेजुएट होना चाहिए फार्मेसी में या फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में, ठीक है। और एक्सपीरियंस होना चाहिए आपके पास मिनिमम फाइव इयर्स का। चालीस साल तक आपकी एज लिमिट रखी गई है, एससी की 43 और इन सर्विस की 40 रखी गई है आपकी एज लिमिट। हज़ार रुपया जनरल कैटेगरी की, रिजर्व की पाँच सौ रुपया आपकी फ़ीस है जो वो रहेगी। और इसके लिए आपके पास date of birth, tenth twelfth, domicile, PG degree, relevant field, experience आपके पास होना चाहिए। और आपके पास कैटेगरी अगर है तो सर्विस कर रहे हो हेड ऑफ डिपार्टमेंट से साइन होना चाहिए।
और आपको एम फिल, पी एच डी और C certificate in N C C, N S S में उसकी वेटेज आपको एक्स्ट्रा जो दी जाएगी। इसके लिए आप 31 अक्टूबर तक अप्लाई कर सकते हो। तो लास्ट में all the best to all the J K S S B S, J K P S C aspirant जो आपके अपने प्रीलिम्स में अपेयर होने वाले हैं on the fifteenth of October 2023 में। तो आज के इस वीडियो सेशन में बस इतना ही। कुछ भी डाउट्स हों तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए।